हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
वायुमंडलीय दाब की माप, यानी ये जो चैप्टर है वायुमंडलीय दाब और पवनें, देखिए काफ़ी महत्वपूर्णता को यहाँ दर्शाता है, जिसको आपको जानना चाहिए कि वायुमंडलीय दाब की मापन पद्धति क्या है, आखिर हम वायु को जो है नाप कैसे सकते हैं। ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह होता है। कहते हैं जो अनपढ़ होता है तो कैसे कहेंगे कि भाई हमें पता नहीं है, लेकिन जो पढ़ा लिखा और ज्योग्राफी का जो है स्टूडेंट है तो क्लियर कहेगा कि भाई इसको मापने का एक यंत्र होता है, ठीक है।
क्वेश्चन क्या है?
तो ये सारी बातों को जानना काफ़ी महत्वपूर्ण है। मैंने देखा है कि कई बार जो है यूपीएससी एग्जाम में भी इसके बारे में मापने की पद्धति के रिगार्डिंग क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये काफ़ी महत्व जो है महत्वपूर्ण टॉपिक यहाँ पर है। अगर हम बात यहाँ पर टॉपिक के अंतर्गत करें तो कहते हैं वायुमंडल पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण के कारण उसके चारों ओर लिपटा रहता है। तो आप समझ सकते हो कि वायुमंडल जो है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण उसके चारों ओर लिपटा हुआ रहता है। लिपटा का मतलब होता है दोस्तों कि उसके चारों इर्द गिर्द ही घूमता रहता है। और वायु का एक स्तंभ जो धरातल पर अपना भार डालता है उसे वायु दाब या वायुमंडलीय दाब कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि वायुमंडलीय दाब क्या होता है, कि ये जो होता है गुरुत्वाकर्षण के कारण उसके चारों तरफ लपेट लेता है और वायु एक स्तंभ को धरातल पर अपना भार डालता है, यानी एक स्तंभ पर अपना भार डालता है, उसे हम वायुमंडलीय दाब के नाम से जाना जाता है। वायुमंडल दाब के जो है वायु दाब मापी यंत्र जिसको बैरोमीटर कहते हैं। देखिए वायु दाब को मापने वाला यंत्र को क्या कहते हैं? बैरोमीटर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर कि वायु दाब यंत्र को मापने वाले यंत्र जो है बैरोमीटर से मापा जाता है। और आजकल वायु दाब मापने के लिए जो है सामान्यतः फोर्टिंग एवं एनरोइडाइंस बैरोमीटर का भी प्रयोग किया जाता है। देखिए ये जो दो नाम मैंने यहाँ बताया वो आधुनिक है, यानी फैटरिंग भी यूज़ की जाती है, एनरोइडाइंस भी यूज़ किया जाता है बैरोमीटर जो आधुनिक मापन यंत्र है, ठीक है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब ये कंफ्यूज हो जाओगे कि भाई मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, तो याद रखना कि बैरोमीटर कहते हैं। और अगर आधुनिक की बात करें तब आप बता सकते हो कि फैटिंग और एनोडाइट्स जो है बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है। कहते हैं बच्चे तो क्या करते हैं, क्वेश्चन को तो याद कर लेते हैं, ठीक है, आंसर तो उनको नॉलेज होता है, लेकिन क्वेश्चन उनको नॉलेज ही नहीं होता, तो उल्टे पुल्टे जो है उसका आंसर मार देते हैं, जो कि उनके लिए काफ़ी जो है नुकसानदायक सिद्ध होता है।
कहते हैं वायुमंडल दाब को प्रति इकाई क्षेत्रफल पर पड़ने वाले बल के रूप में मापा जा सकता है। यानी देखिए इसको मापने का जो पद्धति है वो प्रति इकाई क्षेत्रफल पर पड़ने वाले बल के रूप में मापा जा सकता है। वायु दाब के मापने की इकाई को जो है मिली बार कहते हैं। देखिए वायु दाब के मापने वाले इकाई यानी यूनिट को हम क्या कहते हैं, मिली बार कहते हैं। और इसका छोटा रूप अगर हम देखें तो इसको एमबी के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं या इसको मीवा भी कहते हैं। ठीक है, मिली बार को हम क्या कहते हैं, मीवा के नाम से, या एमबी जो है छोटा फॉर्म है, इससे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
एक मिली बार प्रति वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्र पर पड़ने वाले लगभग एक ग्राम बल के बराबर होता है। तो काफ़ी महत्वपूर्णता को यहाँ दर्शा रहा है। अगर बात हम करें एक हज़ार मिली बार वायुमंडल दाब भार के समुद्र तल पर, कहते हैं one point zero five three kilogram प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है। अगर जनरली बात करें तो ये जो होता है एक हज़ार मिली बार जो होता है वायुमंडल दाब भार के समुद्र तल पर देखा जाए तो वन जो एक दशमलव जीरो पाँच तीन किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर के अंतर्गत होता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्णता को यहाँ दर्शा रहा है। एक भार जो है छिहत्तर सेंटीमीटर ऊंचे पारे के स्तंभ के बराबर होता है। तो आप समझ सकते हो कि क्या यहाँ बात बताने की कोशिश किया गया है कि एक भार जो होता है छिहत्तर सेंटीमीटर ऊंचे पारे के स्तंभ के बराबर होता है। और वायुमंडल दाब के अंतर्राष्ट्रीय मानक इकाई जो है पास्कल है, जिसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि पास्कल जो है वायुमंडल दाब के अंतर्राष्ट्रीय मानक के रूप में देखा जाता है, जो प्रति वर्ग मीटर का एक न्यूटन बल के बराबर होता है। यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि पास्कल जो होता है प्रति वर्ग मीटर का एक न्यूटन बल के बराबर होता है। अगर व्यवहारिक तौर पर वायुमंडल जो है किलो पास्कल में अभिव्यक्त किया जाता है तो हम कह सकते हैं कि एक किलो पास्कल जो होगा एक हजार पास्कल के बराबर होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात को यहाँ दर्शा रहा है। समुद्र तल और औसत जो है वायुमंडल दाब जो है कहते हैं एक हजार तेरह दशमलव पच्चीस मिली बार के बराबर होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखती है यहाँ पर। परंतु किसी स्थान पर किसी समय विशेष में वायु दाब जो होता है 950 मिलीबार से लेके 1050 मिलीबार तक पाया जा सकता है। तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण बात को यहाँ बताया गया है कि समुद्र तल पर औसत वायु दाब कितना होता है दोस्तों, एक हज़ार तेरह पॉइंट पच्चीस मिलीबार के बराबर होता है। परंतु किसी स्थान पर किसी समय जो है अगर इसको नापे तो ये 950 मिलीबार से लेकर 1050 मिलीबार तक पाया जा सकता है, यानी समुद्र वायुमंडल और अगर समुद्र तल से भी अधिक पाया जा सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि वहाँ पर वायु दाब किस प्रकार का है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्णता को यहाँ दर्शाता है। इन्हीं बातों को अगर हम शॉर्ट फॉर्म में देखें, जो कि आपको नोट कर लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए, कि ये बॉक्स जो होता है एक तरह से निचोड़ होता है, सभी बातों का निचोड़ होता है। तो ये समझने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर रहता है। कहते हैं कि निश्चित स्थान पर निश्चित समय पर वायु के एक स्तंभ का भार वायु दाब कहलाता है। तो आप समझ सकते हो ना क्या यहाँ बात बताई गई है कि एक निश्चित स्थान पर निश्चित समय पर वायु के एक स्तंभ का भार वायु दाब कहलाता है। और वायुमंडलीय दाब को वायु दाब मापी यंत्र यानी बैरोमीटर से मापे जाते हैं, जिसके बारे में हम डिस्कस किए थे।
वायुमंडलीय दाब की माप की इकाई जो है मिली बार या किलो पास्कल के रूप में रिप्रेजेंट किया जा सकता है और एक मिली बार प्रति वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्र पर पड़ने वाले लगभग एक ग्राम बल के बराबर होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर थी जिसको आपको नोट कर लेना चाहिए अपने कॉपी में और इसको एग्जाम के रिगार्डिंग जो है इसको याद करते रहना चाहिए, जिससे आपको ये पूरे जो है टॉपिक अपने माइंड में कुछ न कुछ रूप में प्रेजेंट रहे। यदि बात हम करें अगले पॉइंट का तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये वायुमंडलीय दाब का वितरण। देखिए वायुमंडलीय दाब का वितरण किस प्रकार होता है हमारे वायुमंडल में, तो जानना काफ़ी रोचक रहेगा और जान के आपको भी हैरानी होगी कि इसको दो भागों में विभक्त किया गया है। ठीक है, अगर हम बात करें पॉइंट के वायुमंडलीय दाब का वितरण तो ये साफ हो जाता है कि वायुमंडलीय दाब का धरातल पर वितरण सब जगह सामान्य नहीं है। ये आप जानते हो कि वायु दाब सभी जगहों जो है अलग-अलग टाइप से रहती है, क्योंकि सब जगह एक जैसा नहीं हो सकता। इसमें क्षैतिज एवं ऊर्ध्व दोनों ही प्रकार के वितरण में विभिन्नता मिलती है, यानी दो तरह से जो है इसको विभक्त किया गया है। एक जो है हमारे समक्ष ऊर्ध्वाधर है और दूसरा जो है क्षैतिज। यानी देखा जाए तो वायुमंडल दाब जो है हर जगह सामान्य नहीं रहता है, उसको जो है अलग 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 तरह के वितरण है। सबसे पहली बात हमारे समक्ष आता है वायु दाब का ऊर्ध्वाधर वितरण। आखिर इसमें क्या बात है, क्या इसमें बताने की कोशिश किया गया है कि वायु दाब का ऊर्ध्वाधर वितरण किस प्रकार है। कहते हैं आप जानते हैं कि वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है, तो आप भी जानते हो। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है पहला पॉइंट अत्यंत महत्वपूर्णता को दर्शा रहा है कि वायु दाब का ऊर्ध्वाधर वितरण किस प्रकार होता है, तो ये जानना काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और एक बात आप भली भांति जानते ही होंगे कि वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है, यानी वायु जो होता है एक गैस का मिश्रण नहीं, कई गैसों का मिश्रण होता है, जो बचपन से आप लोग पढ़ते आ रहे हो। और इसे अधिकतर दबा जो है दबा कर जो है धना घनीभूत किया जा सकता है और दाब दबी हुई अब हम घनीभूत वायु का घनत्व अधिक होता है, यानी दबी हुई जो वायु होता है उसका घनत्व काफ़ी अधिक होता है, यानी डेंसिटी देखा जाए तो काफ़ी अधिक होता है। और वायु का घनत्व जितना अधिक होगा उसका दाब भी, भी उतना ही अधिक होगा और इसके विपरीत कम घनत्व वाले वायु का दाब भी कम होगा। तो आप समझ गए होंगे कि जितना अधिक दाब रहेगा उतना ही अधिक उसके प्रेशर पड़ेंगे, ठीक है, जितना कम रहेगा दाब भी कम ही होगा। वायु स्तंभ में ऊपर के नीचे वाली वायु का दाब डालती है और इस कारण नीचे की वायु ऊपर की वायु की अपेक्षा अधिक घनी अथवा अधिक घनत्व वाली हो जाती है। इसके परिणाम स्वरूप आपने देखा होगा कि वायु दाब की निचली परत अधिक घनत्व वाली हो जाती है और इसलिए वे अधिक दाब डालती है और इसके विपरीत वायु दाब की जो है ऊपरी परत कम दबी हुई होती है, अंततः उनका घनत्व कम होता है और वो कम दाब डालती है। वायुमंडल दाब का स्तंभीय वितरण वायु दाब का जो है वह वितरण कहलाता है। वायु दाब ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ कम हो जाता है और लेकिन यह एक ही दर में हमेशा कम नहीं होता। ये बहुत काफ़ी रोचक बात यहाँ पर आ जाती है कि एक दर से नहीं होती है। कहते हैं वायु दाब के घने जो है संघटक वायु सतह जो है समुद्री सतह के निकट पाए जाते हैं और एक निश्चित समय पर एक निश्चित स्थान पर वायु दाब जो है वायु तापन और उसमें ऊपर से जलवाष्प की मात्रा और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल पर निर्भर भी करता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि गुरुत्वाकर्षण इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेवार कारक होता है।
कहते हैं ये कारक वायु दाब की विभिन्न ऊंचाइयों पर रहती है। सामान्यतः वायु दाब प्रत्येक 300 मीटर की ऊंचाई पर जो है चौंतीस जो है मिली बार कम हो जाता है। आप देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ बताई गई है कि 300 मीटर की ऊंचाई पर जो है चौंतीस मिली बार कम हो जाता है और इसको हम डायग्राम में भी समझने की कोशिश करेंगे। और कहते हैं कम वायु दाब के प्रभाव के जो है अनुभव जो है मैदानों में रहने वाले लोगों को अपेक्षा पर्वतीय एवं पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले लोग अधिक कर सकते हैं। अगर वायु दाब के कम होने की बातों को अगर हम अच्छे से समझने की कोशिश करें तो आप आपने देखा होगा कि ऊंचे पर्वतीय भागों में चावल को पकाने में अधिक समय लगता है। कारण क्या होता है वहाँ पर? वहाँ पर अगर चावल को पकने में अधिक समय क्यों लगता है? तो देखा जाए तो सबसे बड़ा कारण जो है निम्न वायु दाब के कारण पानी का क्वथनांक जो है उबलने की बिंदु से घट जाती है, यानी जो उसको उबलने का होता है वो से घट जाती है। तो बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण की बात दर्शाता है। और आपने देखा भी होगा कि वहाँ पर अगर कोई व्यक्ति जाता है तो उसको जो है नाक से ब्लड भी आ जाती है, क्योंकि ऊंचाई जितना जाता है वायुमंडलीय दाब जो है कमता चला जाता है। वह पहाड़ी पर चढ़ने वाले अन्य क्षेत्रों से आए बहुत से लोगों को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और कुछ लोग बेहोश भी हो जाते हैं और नाक से खून भी आने लगते हैं, क्योंकि निम्न दाब वायु की जो है विरल हो जाती है और उसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ही कम होती है। और आपको पता है कि ऑक्सीजन बहुत ही मान्य रखता है। तो इस बात को आप क्लियरिटी के साथ समझ गए होंगे कि जितनी ऊंचाई पे आप जाओगे वहाँ वायु दाब बहुत ही कम होगा और इसीलिए जो है बड़े-बड़े जो पर्वतारोही होते हैं अपने साथ ऑक्सीजन के सिलेंडर लेके जाते हैं, जिससे वो अपने जीवन को रक्षा कर सके। कहते हैं कि जितने भी माउंट एवरेस्ट पे चढ़े हैं सबने जो है ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके गए हैं इन्हीं कारणों से। अगर कोई वहाँ पर ऑक्सीजन निकालता है तो सडनली उसकी मृत्यु भी हो जाती है, क्योंकि वो ऑक्सीजन लेने में सक्षम नहीं हो पाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और आपको भी ऐसे करना चाहिए। अगर कहीं आप पर्वतीय क्षेत्र में जाते हो तो ऑक्सीजन की जरूर ध्यान रखिए, जिससे कि आपके जीवन पे संकट न पड़ सके। अब डायग्राम में भी आप देख सकते हो कि वायु दाब का वितरण किस प्रकार है। वही बात दर्शाया गया है कि वायु दाब कम होने की औसत दर जो होती है चौंतीस मिली बार प्रति तीन हज़ार मीटर तक होती है, जो कि जनरली हमने पढ़ा भी है और वही बात यहाँ दर्शा भी रहा है कि छोटे वायु स्तंभ दिखाए गए हैं, घनत्व कम घनत्व वाली वायु भी दिखाया गया है, अधिक स्तंभ वाले वायु स्तर भी दिखाया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्णता को यहाँ दर्शा रहा है और ये डायग्राम बिल्कुल बता रहा है कि जैसे जैसे ऊंचाई पे आप जाओगे वायु दाब कम होता चला जाएगा और इवन एक ऐसा समय आएगा जहाँ पर वायु बिल्कुल ख़त्म भी हो जाएगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका जो औसत चलता है चौंतीस मिली बार प्रति जो है तीन सौ मीटर के अंतर्गत चलता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर दर्शाया गया है। यदि अगली पॉइंट की हम बात करें तो ये साफ करता है कि वायु दाब के क्षैतिज वितरण में क्या होता है। देखिए जो क्षैतिज वितरण का अपना एक महत्व रहता है और क्षैतिज वितरण कहते किसे हैं? कहते हैं वायु जो वायुमंडलीय दाब का सारे संसार में वितरण क्षैतिज वितरण कहलाता है। यानी वायुमंडल दाब के सारे संसार में जो वितरण होती है उसको हम क्षैतिज वितरण के नाम से जानते हैं और इसे मानचित्र में जो है समदाब रेखाओं द्वारा दर्शाया भी जाता है। वो रेखा जो सभी सामान्य वायु दाब वाले स्थानों में एक सामान्य जोड़ती है समदाब रेखा कहलाती है। अब समझ गए होंगे कि समदाब रेखा किसे कहते हैं। वो रेखा जो सभी सामान्य वायु दाब वाले स्थानों को एक साथ जोड़ती है उसे हम समदाब रेखा कहते हैं। समदाब रेखाएं उच्च वच्च जो है मानचित्र पर जो है समुच्चय रेखाओं जैसे होती है और समदाब जो रेखाओं के बीच की दूरी वायुमंडल में आने वाली परिवर्तन की दर तथा उसकी जो है दिशा को बताती है। यानी देखा जाए समतल रेखा जो होती है, बीच की दूरी वायुमंडल में आने वाले परिवर्तन की दर और उसकी जो है दशा को बताती है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। वायु दाब की दर में इस परिवर्तन को वायु दाब की जो है प्रवणता कहलाता है और वायु दाब की प्रवणता दो स्थानों के जो है वायु दाब में विभिन्न तथा उसके बीच क्षैतिज दूरी का अनुपात होता है, यानी उसमें जो दूरी होती है उसके अनुपात के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। समदाब रेखाएँ जब पास पास होती है तो वे वायु दाब की तीव्र प्रवणता को बताती है और जब वे दूर दूर होती है तो वायु दाब की जो है मध्य प्रवणता को बोध कराती है, जैसे कि चित्र में भी यहाँ दर्शाया गया है। कहते हैं वायु दाब का क्षैतिज वितरण सारे संसार में सामान्य नहीं है। तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात आ जाता है कि वायु दाब का क्षैतिज वितरण सारे संसार में सामान्य नहीं होगा, ये जनरल सी बात है। और एक ऋतु में दूसरी ऋतु में जो है एक ही स्थान पर भी वायु दाब बदलता रहता है, यानी जहाँ जाइएगा वहाँ पर जो है इसकी वायु दाब जो है बदलता रहेगा, क्योंकि ये बहुत ही सरल बात है। इसमें दबाव एक स्थान से दूसरे स्थान पर एक छोटी दूरी के भी देखा जा सकता है। और वायु दाब के क्षैतिज वितरण में परिवर्तन के लिए उत्तरदायी जो है प्रमुख कारक है वायु का तापमान। देखिए वायु का तापमान, पृथ्वी का घूर्णन और जो है वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा, ये तीनों बातें जो है बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है, एक कारक के रूप में देखा जा सकता है वायु के क्षैतिज वितरण के अंतर्गत। यदि हम पहले पॉइंट की बात करें तो क्या इसमें साफ हो जाता है कि वायु का तापमान, देखिए वायु का तापमान बहुत यहाँ पर डिपेंड करता है कि हम पिछले पार्ट में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी पर तापमान का वितरण सब जगह एक सामान्य नहीं होता है, क्योंकि सूर्य ताप तब जो है हर स्थान पर सामान्य रूप से नहीं मिलता है और साथ ही स्थल भाग और जल भाग में गर्म और ठंडा होने की दर हर क्षेत्र में अलग-अलग होता है। सामान्यतः तापमान और वायु दाब में उल्टा संबंध है, तो ये बात काफी साफ हो जाता है कि इसमें तापमान और वायु दाब में उल्टा संबंध है। वायु का तापमान जितना अधिक होगा उतने ही उसका वायु दाब कम होगा। आप समझ गए ना बात, क्यों ये बात बताई गई थी कि वायु का तापमान जितना अधिक होगा उतना ही उसका वायु दाब कम हो जाएगा। हर गैस का एक नियम है कि जब उसमें गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व कम हो जाता है। तो ये आप जनरली बात आपको शायद पता न रहा हो, लेकिन इसको नोट कर लीजिए कि गैस का ये नियम है कि जब उसे गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व जो है कम हो जाता है और वो फैल जाती है और इस प्रक्रिया में वायु ऊपर उठती है और धरातल पर उसका दाब कम हो जाता है। विषुववर्तीय प्रदेशों में जो है निम्न वायु दाब पट्टी पाई जाती है, जिसे जो है विषुववर्तीय जो है निम्न वायु दाब या जो है हम डोल ड्रम भी कहते हैं। यानी इसको जो है दूसरे जगहों पर जो है निम्न वायु दाब या डोल ड्रम के नाम से भी जाना जाता है। यही कारण है कि विषुववर्तीय प्रदेशों में वायु दाब निम्न होती है और ध्रुवीय प्रदेशों में वायु दाब उच्च होती है। तो ये आप समझ गए होंगे कि विषुववर्तीय प्रदेशों में वायु दाब निम्न होता है और ध्रुवीय प्रदेशों में वायु दाब उच्च होता है।
देखा जाए तो विषुवतीय प्रदेशों में निम्न वायु दाब के कारण गर्म वायु का ऊपर उठना एक स्वाभाविक बात बन जाती है। कहते हैं धरातल के निकट वायु का विरल हो जाना और थोड़ी समय के लिए खाली जगह का बन जाना इस बात को दर्शाता है। ध्रुवीय प्रदेश में ठंडी वायु घनी हो जाती है। आपने देखा होगा कि ध्रुवीय प्रदेश में ठंडी वायु जो होता है घनी हो जाती है, यानी काफ़ी विरल हो जाती है, काफ़ी फैल जाती है, यानी काफ़ी इकट्ठा हो जाती है। इस बात को आप समझ सकते हो। जैसे हमने भी पढ़ा था गर्म होने पर जो वायु है वो फैल जाती है, लेकिन ठंडी होगी तो जनरल सी बात है वो सिमट जाएगी। अंततः यह नीचे उतरती है जिससे वायु दाब बढ़ जाता है। और इस तथ्य के आधार पर हम कह सकते हैं कि वृत्त के जो है ध्रुवों के और तापमान घटने के साथ साथ वायु दाब में शयन शयन जो है वृद्धि होनी चाहिए। परंतु विभिन्न स्थानों पर लिए गए वायु दाब के पठन यह सिद्ध करता है कि विषुवतीय जो वृत्त से ध्रुव की ओर जाने पर अक्षांशों के अनुसार वायु दाब में नियमित रूप से जो है वृद्धि नहीं होती है। और इसके विपरीत संसार के जो है उपक्षेपण प्रदेशों में जो है उच्च वायु दाब के क्षेत्र और अग्र जो है ध्रुवीय प्रदेशों में निम्न वायु दाब के क्षेत्र पाए जाते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात को यहाँ दर्शाया गया है। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो है पृथ्वी का घूर्णन, देखिए पृथ्वी घूर्णन के जो है केंद्र विमुख बल पैदा होती है और इसके परिणाम स्वरूप वायु दाब अपने मूल स्थान से हट जाती है। ऐसा जो है विश्वास किया जाता है कि अर्धध्रुवीय प्रदेश का निम्न वायु दाब और उस जो है उष्ण पोषण प्रदेश का उच्च वायु दाब का निम्न जो है मुख्यतः पृथ्वी के घूर्णन के कारण ही ऐसा होता है। और वायु के अभिसरण क्षेत्र का जहाँ विभिन्न दशाओं में आकर वायु मिलती है और निम्न वायु दाब पाया जाता है। और वायु के जो है अपसरण क्षेत्र यानी जहाँ वायु विभिन्न दशाओं में को जाती है में उच्च वायु दाब पाया जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात है यहाँ। यदि तीसरे पॉइंट की हम बात करें तो साफ हो जाता है कि वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा, देखिए वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा भी बहुत काफ़ी यहाँ मान्य रखता है। कहते हैं वायु जिसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है उसका दाब बहुत ही कम हो जाता है, और जिस वायु में जलवाष्प की मात्रा कम होती है उसका दाब बहुत ही अधिक होती है। तो समझ गए होंगे बात यहाँ पर क्या कहना चाहता है कि वायु जिसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है उसका दाब कम होता है, और जिस वायु में जलवाष्प की मात्रा कम होती है उसका दाब अधिक हो जाता है। सर्दियों में महाद्वीपीय अपेक्षा ठंडी होती है। आपने देखा होगा सर्दी सर्दी में जो होता है महाद्वीपीय की अपेक्षा जो काफ़ी ठंडे होते हैं तथा उच्च वायु दाब केंद्र के रूप में विकसित होते हैं। और गर्मी में ये समुद्र की तुलना में गर्म हो जाते हैं और जहाँ पर निम्न वायु दाब क्षेत्र कायम होती है, इसके विपरीत जो है समुद्र पर सर्दी में निम्न दाब जो है गर्मी के उच्च दाब हो जाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात को यहाँ पर दर्शाया गया है। यहाँ पर कुछ बातें जो है नोट करने वाली है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए वो रेखा जो सभी सामान्य वायु दाब वाले स्थानों को एक साथ जोड़ती है समदाब रेखा कहलाती है। तो ये पॉइंट वाली बात है जिसको आपको नोट कर लेना चाहिए। वायु दाब की प्रवणता दो स्थानों के बीच वायु दाब की न्यूनता और उन्नत स्थानों को बीच जो है क्षैतिज दूरी का अनुपात को दर्शाता है। ऊंचाई बढ़ने के साथ वायु दाब में औसत कमी की दर जो होती है 300 मीटर के ऊंचाई पर चौंतीस मिली बार जो होगा कम होगा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉप टॉपिक था जिसमें हम जो है एयर का वितरण के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा की और जानने की कोशिश की और समझने की कोशिश की। ठीक है, अगर आपको ये टॉपिक समझ में अच्छे से आ गया तो एक बात नहीं भूलना है, जितना हो सके लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। ठीक है, देखिए जितना शेयर कीजिए दूसरे बच्चों को भी इससे जो है फ़ायदा हो सकता है। ठीक है, और वो आपके कोशिश पर डिपेंड करता है। दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये रहता है, अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सेव कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि Tripan study centre जो है एट्थ क्लास से लेके जो है एमए तक के बच्चों के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर जरूर आपको प्राप्त होगी। अगर आप इसके चैनल पे जाओगे तो वहाँ प्राप्त सब कुछ होगा, और ये तब होगा जब आप सब्सक्राइब करके चैनल को सेव कर लोगे। नहीं तो अगर टॉपिक रिसर्च करोगे तो शायद आपको प्राप्त ना हो, क्योंकि आपको पता है कि टॉपिक रिसर्च होती है तो वो वीडियो पहले आते हैं जो पहले यूट्यूब पर मौजूद होते हैं। अगर आपका मेरा पता अगर समझ में आता है तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लेने में ही आपके लिए फ़ायदे में रहेगा।